नमस्कार प्यारे दर्शकों, मैं आपका ज्योतिष मित्र आदित्य द्विवेदी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel नक्षत्र तक में। अगर आप अपनी कुंडली का परामर्श चाहते हैं, अपने प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, खराब ग्रह दशाओं के उपाय जानना चाहते हैं, कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं या किसी शुभ मुहूर्त के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं।
वर्ग कुंडलियों की अनूठी व्याख्या के बारे में हम आपको लगातार कार्यक्रम दे रहे हैं। लग्न कुंडली हो या कोई भी वर्ग कुंडली हो, उसमें लग्न से आप गूढ़ विचार कैसे करेंगे, द्वितीय भाव तृतीय भाव से कैसे करेंगे, ये आपको बताया जा चुका है। आज हम बात करेंगे फोर्थ हाउस का, कुंडली के चतुर्थ भाव का। यह कुंडली के चतुर्थ भाव से मतलब है कि सिर्फ लग्न कुंडली ही नहीं, किसी भी कुंडली, चाहे वो नवमांश हो, दसमांश हो, आपका देशकाल हो, सप्तमांश हो, चतुर्थ भाव को एक साथ आप सभी कुंडलियों में कैसे देख सकते हैं। सबसे पहले तो हमें ये जानना है कि चतुर्थ भाव होता किस चीज़ का है। इसका जो एक कॉमन नाम बताया गया है कि ये है सुख भाव, यानी सुख को देखा जाता है चतुर्थ भाव से। अभी सुख जो होता है इसकी एक अलग ही प्रकार की व्याख्या है। आपके पास में बहुत बड़ी गाड़ी है लेकिन आप उससे संतुष्ट नहीं हैं तो आप उससे सुखी नहीं हो सकते हैं। सुख का मतलब होता है, सुख आता है कहाँ से? संतुष्टि से। संतुष्टि ही जीवन में क्या लाती है? सुख लाती है। व्यक्ति क्या उसके पास जो चीज़ें हैं, जो वो प्राप्त कर रहा है जीवन में, चीज़ों को पा करके क्या वह संतुष्ट हो पा रहा है कि नहीं, ये चतुर्थ भाव बताता है <clears throat> किसी भी वर्ग कुंडली का। तो व्यक्ति के जीवन में सुख साधन और उन सुख साधनों से संतुष्टि का स्तर, आपके लाइफ में जो भी चीज़ें हैं भौतिक रूप से शामिल हैं, उन सभी का सुख और संतुष्टि का लेवल किसी भी चीज से आपके जीवन में, चाहे वो पत्नी हो, बच्चा हो, घर हो, गाड़ी हो, उन चीज़ों से आपको क्या क्या खुशी मिल रही है, इन सारे चीज़ों का विचार चतुर्थ हाउस से होता है। सुख मिल रहा है, उस सुख से क्या आपको खुशी मिल रही है, ये चीज़ आपका विचार होता है। संतुष्टि, खुशी, सुख और साधनों का विचार जो होता है ये होता है चतुर्थ भाव से विचार होता है।
ये चीज आप जानिए। अब इसी चीज को हम अप्लाई करेंगे अलग अलग कुंडलियों पर। पहले हम ले लेते हैं लग्न कुंडली को। एक दो कुंडलियों पर मैं आपको समझाऊंगा और आपको सब सभी वर्ग कुंडली पर अपने आप ही समझ में आ जाएंगी चीजें। लग्न कुंडली का जो ये चतुर्थ भाव है, इसको कौन सा भाव कहते हैं? सुख भाव। लग्न मतलब क्या होता है? शरीर। आपके अपने शरीर को अपने द्वारा मिलने वाला जो सुख है, हर व्यक्ति अपने आप को सुख देता है, हर व्यक्ति अपने बच्चों को सुख देता है, अपनी पत्नी को सुख देता है, अपने कर्मचारियों को सुख देता है। तो व्यक्ति अपनी संतुष्टि के लिए जो प्रयास करता है, अपने सुख साधन संतुष्टि खुशी के लिए जो प्रयास करता है, उसको लग्न कुंडली के चतुर्थ भाव से देखेंगे। ये जो चतुर्थ भाव होता है हमारे जीवन में, ये परिवार का भी भाव होता है। ये आपका परिवार है, ये आप स्वयं हैं, ये आपका परिवार है, घर है आपका। घर मतलब होम है, हाउस नहीं है। व्यक्ति के जीवन में हाउस तो कई सारे हो सकते हैं। हाउस से व्यक्ति इनकम कर सकता है रेंट वगैरह पे देके, लेकिन होम से व्यक्ति को क्या मिलती है? खुशियां मिलती हैं, संतुष्टि मिलता है। तो ये चतुर्थ भाव आपका क्या है? होम है। तो आपका होम जो है, घर जो है, परिवार जो है, उसका विचार होगा, उसमें कितनी खुशियां हैं, कितनी संतुष्टि है, परिवार में कला है कि परिवार में शांति है, परिवार में लोगों का जीवन अवसाद से भरा हुआ है। अवसाद मतलब आज के लाइफ में तो बहुत से लोगों का जीवन अवसाद से भरा हुआ है। घर में सारे सुख साधन हैं लेकिन व्यक्ति का मन दुखी है, अवसाद से भरा हुआ है, व्यक्ति एक दूसरे से प्रेम से दूर होता जा रहा परिवार में, तो उसी को अवसाद बोलते हैं, प्रेम का अभाव परस्पर। तो ये चतुर्थ भाव से हम देखेंगे परिवार का, पारिवारिक सुख का। अब यहाँ पे आप ये चीज़ समझिए, यही चीज़ आपको हर कुंडली पर अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे नवमांश को भी साथ साथ ले लेता हूँ, अभी अन्य वर्ग कुंडलियों पर भी मैं आपको समझा दूंगा। लग्न का चतुर्थ, नवमांश का चतुर्थ, यहाँ पर भी क्या होगा? सुख ही होगा। सुख, संतुष्टि, परिवार का भाव है। क्रूर ग्रह हमारे कौन कौन से हैं? सूर्य है, मंगल है, राहु है, केतु है और शनि है। ये हमारे क्रूर ग्रह हैं। शुभ ग्रह में हमारा शुक्र हो गया, बुध हो गया, गुरु हो गया और चंद्र हो गया। ये आप दो कैटेगरी जानते ही हैं। जो संतुष्टि का लेवल है, व्यक्ति जो साधन पा रहा है उससे उसका मन सुखी हो जाए, मन में प्रसन्नता रहे, ये सारी चीजें आपको पता चलेंगी जब चतुर्थ भाव पे किसी शुभ ग्रह का प्रभाव रहेगा। याद करिए चीजों को, ध्यान से समझ लीजिए। हर वर्ग कुंडली में चतुर्थ भाव पे शुभ ग्रहों का प्रभाव होना, शुभ ग्रह बैठा हो, शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो परिवार अच्छा चलता है, परिवार में कलह नहीं रहती, तालमेल रहता है। परेशानियां आती हैं तो लोग मिलके लड़ लेते हैं। ऐसा व्यक्ति निरंतर परिवार के उत्थान के प्रति सिर्फ अपने लिए ही नहीं, परिवार के विकास के लिए ध्यान देता है। लेकिन अगर वहीं क्रूर ग्रह बैठा होता है चतुर्थ भाव में, तो वो क्या करता है कि वो परिवार में अवसाद पैदा करता है, परिवार में कलह किसी न किसी बात को लेकर के पैदा करता है। क्या होता है कि कभी कभी कलह हुई, मौके पे गुस्सा आया, दो सदस्य परिवार के एक दूसरे को कुछ बोल के दस मिनट बाद बात खत्म, नॉर्मल लाइफ में आ गए। लेकिन कुछ जगह ऐसा होता है कि गुस्सा तो हर जगह है, परिवार में विवाद भी है, जहां चार बर्तन है वहां खटक पटक तो होगा ही होगा। लेकिन जब शुभ ग्रह का प्रभाव होता है तो लोग उन बातों को दिल पे नहीं ले जाते हैं। वहीं जब क्रूर ग्रह होता है तो जब पारिवारिक खटमस होती है तो लोग उसे पकड़ के बैठ जाते हैं, अलगाव और बंटवारे का कारण बना देती है। चतुर्थ भाव में क्रूर ग्रह का होना परिवार में अवसाद, पारिवारिक जीवन से अवसाद देता है। चतुर्थ भाव में शुभ ग्रह का होना आत्मसंतुष्टि देता है, व्यक्ति कम मिलता है कुछ भी परिवार से तो भी संतुष्ट है। क्रूर ग्रह के होने पर व्यक्ति के मन में ये बात आ जाती है कि किसी परिवार के सदस्य के प्रति की फला ने मेरे लिए किया ही क्या है, भाई ने मेरे लिए किया ही क्या, पिता ने मेरे लिए किया ही क्या जो मैं करूं। तो शुभ ग्रह का प्रभाव होने से ये सारी चीजें नहीं आती हैं। अब यहाँ पे अगर देख लीजिए, ये एक सूत्र हमेशा हर जगह अप्लाई होगा। किसी भी भाव में स्वाग्रही ग्रह हो, चाहे वह क्रूर ग्रह हो चाहे शुभ ग्रह हो, अगर कोई ग्रह स्वाग्रही है, अपने ही घर का होके बैठा हुआ है, तो उस भाव के फल को बिगाड़ेगा नहीं, भाव का फल अच्छा देगा। जैसे हमने कहा कि यहाँ पे सूर्य क्रूर ग्रह है, लेकिन सूर्य यहीं पर पांच नंबर की गिनती पर होके बैठेगा, तो सूर्य का स्वभाव तो है गर्मी पैदा करना, परिवार में गर्मी पैदा करेगा पारिवारिक सदस्यों के बीच में, लेकिन इतना नहीं बिगाड़ेगा कि परिवार टूट जाए, परिवार मन में सुख संतुष्टि ना आने पाए, ऐसा होने नहीं देगा। महत्वाकांक्षा व्यक्ति के अंदर पैदा करेगा अगर स्वाग्रही ग्रह है, वह क्रूर ग्रह है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उस महत्वाकांक्षा में व्यक्ति संतुष्ट ही नहीं होगा, व्यक्ति संतुष्ट होगा। यानी स्वाग्रही ग्रह हमेशा अच्छा है, और अगर शुभ ग्रह है, शुभ ग्रह की दृष्टि है तो अच्छी है। नीच ग्रह अगर बैठा हो, चाहे वह शुभ ग्रह हो चाहे क्रूर ग्रह हो, नीच राशि का ग्रह अगर बैठा है तो अच्छा नहीं है।
आ जाइए नवमांश कुंडली पर। अभी सब जब आप बारी बारी से दो तीन कुंडलियों पर अप्लाई करके देख लेंगे तो अभी आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि लग्न, नवमांश, सप्तमांश, दसमांश पे कैसे लागू करना है। नवमांश किसकी कुंडली होती है? आपके लाइफ पार्टनर की, जीवन साथी की कुंडली होती है। अगर आप पुरुष हैं तो आपके पत्नी के लिए और अगर आप स्त्री हैं तो आपके पति के लिए। नवमांश से हम क्या देखते हैं? वैवाहिक जीवन। और चतुर्थ भाव किसका होता है? सुख का, संतुष्टि का। तो यानी नवमांश मतलब विवाह, चतुर्थ मतलब सुख। यानी नवमांश के चतुर्थ भाव से क्या हम देखते हैं? वैवाहिक सुख। नवमांश के चतुर्थ भाव से ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और एक नई चीज आपको पता चल जाएगी। कुंडली मिलान में भी आप इस चीज को अप्लाई कर सकते हैं। नवमांश के चतुर्थ भाव से वैवाहिक सुख देखते हैं। दो लोगों का विवाह हो गया, आपस में उनमें प्रेम रहेगा कि नहीं? दो लोग हैं, खूब लड़ाई झगड़ा करते हैं, लड़ाई झगड़ा के बाद वो शत्रुता पर उतारू हो गए, किसी ने केस कर दिया, मामला कोर्ट में चला गया, चीजें बिगड़ गई। और लड़ाई झगड़ा होने के बावजूद भी क्या प्रेम रहने वाला है कि नहीं? लड़ाई झगड़ा हर जगह हो सकता है या हो सकता है ना हो, लेकिन आपको यह देखना है कि सामने वाला जो आपका जीवन साथी है वह क्या आपसे संतुष्ट है? क्या वह आपको जीवन में खुशियां देना चाहता है अपने कार्य से, अपने व्यवहार से? चतुर्थ भाव किसका होता है? परिवार का, भी मैंने लिखा। तो आपका जो जीवन साथी होगा, आपका जिससे विवाह हो रहा, क्या आपकी पत्नी आपके पूरे परिवार को खुश रखने का प्रयास करेगी, यानी परिवार को साथ लेके चलेगी कि नहीं? क्या आपका जो पति है वह आपके परिवार के प्रति संवेदनाएं रखेगा कि नहीं रखेगा? ये सब चतुर्थ भाव से पता चलता है। यानी वैवाहिक जीवन की खुशियां, वैवाहिक जीवन में संतुष्टि आदि पता चलती है चतुर्थ भाव से नवमांश कुंडली के। अब अगर यहाँ पर कोई शुभ ग्रह बैठा हुआ है या शुभ ग्रह की दृष्टि है तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन, उसका जो जीवन साथी होता है वह उसे संतुष्ट करने का प्रयास करता है। उसका जीवन साथी उससे वास्तव में प्रेम करने वाला होता है। लड़ लिया हो, झगड़ा कर लिया हो, लेकिन तब भी प्रेम करेगा ही। खूब झगड़ा होता हो लेकिन दस मिनट, पाँच मिनट, घंटे भर बाद वो प्रेम की मात्रा अधिक है। वास्तव में जिस चीज़ की मात्रा अधिक होती है वही विजयी होता है। किसी दो कलर को हम मैच करेंगे या दो चीज़ों को मिलाएंगे तो विजयी वही होगा जिसकी मात्रा अधिक होगी। तो अगर प्रेम अधिक है तो लड़ाई झगड़ा होने के बावजूद वही जीतेगा। यहाँ पे शुभ ग्रह का होना आपको बताता है कि वैवाहिक जीवन में खुशियां रहने वाली हैं। शुभ ग्रह की दृष्टि होना वैवाहिक जीवन में खुशियां, संतुष्टि, सुख ये सब देने वाला है। वहीं अगर क्रूर ग्रह बैठा है या क्रूर ग्रह की दृष्टि है तो जो एक अटैचमेंट होता है, मन का अटैचमेंट, पति पत्नी के अंतर आत्मा का अटैचमेंट जो होता है वो नहीं हो पाता है। अगर शुभ ग्रह की दृष्टि है, शुभ ग्रह बैठा है या कोई ग्रह अपनी राशि में बैठा हुआ है, स्वाग्रही होके बैठा हुआ है, तो आप समझिए आपका और आपके जीवन साथी का अटैचमेंट बड़ा अच्छा रहने वाला है। वहीं क्रूर ग्रह बैठा हो, क्रूर ग्रह की दृष्टि हो या कोई नीच का ग्रह बैठा हुआ हो, तो विवाह चलाने के लिए सिर्फ प्रयास किए जाएंगे कि हाँ विवाह हुआ है, ये मेरा पत्नी है, ये मेरी पति है, ये मेरा पति है, चलाना है रिश्ता, प्रेम नहीं डेवलप हो पाता है। शुभ ग्रह हो अगर नीच का होगा तो भी यही रिजल्ट देगा। यानी ये जो चतुर्थ भाव है ये आपके और आपके जीवन साथी के परस्पर खुशियों को, परस्पर संतुष्टि को, परिवार को साथ लेके चलने की भावना आदि को दर्शाता है। वही चीज यहाँ भी है, वही चीज यहाँ भी है। अगर हम इसी चीज को अब चेंज कर दें, नवमांश हटा करके हम इसको सप्तमांश कर दें, तो सप्तमांश में यही चीज कैसे लागू होगी। सप्तमांश मतलब होता है ये बच्चों के लिए, बच्चों की कुंडली है और बनी किससे है? आपके डेट ऑफ बर्थ से। आपके डेट ऑफ बर्थ से जो सप्तमांश कुंडली बनती है वह आपके बच्चों को रिप्रेजेंट करती है। और चतुर्थ भाव किसका है? सुख का। यानी आपको बच्चों से सुख और संतुष्टि मिलेगी कि नहीं मिलेगी, यह कौन सा भाव बताता है? सप्तमांश कुंडली का फोर्थ हाउस। अगर सप्तमांश कुंडली का फोर्थ हाउस अच्छा है, शुभ ग्रह है, अच्छा ग्रह बैठा है, अच्छे ग्रहों की दृष्टि है, उस भाव का स्वामी उच्च का हो, स्वाग्रही हो, अच्छे ग्रहों के साथ में हो, जैसे आप लग्न कुंडली पर देखते हैं कि छह आठ बारह में ना हो, अच्छा हो, शुभ ग्रह के साथ में हो, वही सेम चीज देखना है। अगर सप्तमांश कुंडली का फोर्थ हाउस अच्छा हुआ तो आपको अपने बच्चे से खुशियां प्राप्त होंगी, आपको अपने बच्चे से संतुष्टि प्राप्त होगी और आप स्वयं भी अपने बच्चे को खुशियां दे पाएंगे और संतुष्टि दे पाएंगे अगर फोर्थ हाउस अच्छा है। यानी यही चीजें, यानी आप अपने बच्चे को साधन भी जीवन में दे पाएंगे और आपका बच्चा आपको भी जीवन में साधन देने का प्रयास करेगा। किसी चीज की जीवन में कमी है तो उसकी पूर्ति करने के लिए प्रयास करेगा, केयरिंग होगा। यहाँ केयरिंग शब्द बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके लग्न कुंडली का फोर्थ हाउस गुड है तो आप परिवार के लिए केयरिंग करेंगे। नवमांश कुंडली का अगर फोर्थ हाउस अच्छा है तो आप अपने जीवन साथी के प्रति केयरिंग होंगे। सप्तमांश कुंडली का फोर्थ हाउस अच्छा है तो बच्चा आपके प्रति केयरिंग होगा, आप बच्चे के प्रति केयरिंग होंगे। अब इसी प्रकार से हम दसमांश कुंडली ले लेते हैं तो अभी और क्लियर हो जाएगा। दसमांश कुंडली किसके लिए होती है?
कार्य के लिए, कामकाज के लिए। दशमांश से हम काम देखते हैं। अब आप जहां काम करते हैं, क्या उस काम से आपको संतुष्टि मिलेगी? उस कार्य स्थल से, जिन लोगों के बीच में आप कार्य कर रहे हैं, जहां आप काम कर रहे हैं, क्या वहां से आपको संतुष्टि मिलेगी? वहां से आपको खुशियां मिलेंगी? काम करने वाले स्थान पर उचित साधन संसाधन रहेंगे कि नहीं रहेंगे? ये सब कहाँ से पता चलेगा? दशमांश के चतुर्थ भाव से ये सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। दशमांश का चतुर्थ भाव अच्छा है तो आप जहां काम करेंगे वहां पर ज़रूरत के लगभग सभी चीज़ें आपको मिलेंगी। वॉशरूम हो गया, गर्मी अत्यधिक है तो ए सी की व्यवस्था हो गई, फैन की, बिजली की। तो चतुर्थ हाउस आपको बताता है कार्यस्थल पर मिलने वाले सुख। और जो कार्यस्थल का आपका परिवार है, जहां आप काम करते हैं वहां जो लोग काम कर रहे हैं आपके कलीग ही आपका परिवार है। तो क्या आप उस परिवार के साथ सामंजस्य बना पाएंगे कार्य क्षेत्र में कि नहीं, ये दशमांश कुंडली का फोर्थ हाउस रिप्रेजेंट करेगा। इसी प्रकार से अगर हम डी थ्री ले लें, डी थ्री से क्या देखते हैं हम लोग? भाई बहनों के बारे में। तो भाई बहनों ये हो गया डी थ्री मतलब भाई बहन, और चतुर्थ भाव क्या हो गया? खुशी, संतुष्टि का, सुख का। क्या भाई बहनों से आपको कुछ संतुष्टि जीवन में प्राप्त होगी कि नहीं प्राप्त होगी? आपके भाई बहन आपको संतुष्टि देने का प्रयास करेंगे, खुशियां जीवन में देने का प्रयास करेंगे कि नहीं करेंगे, ये आप इससे देख सकते हैं। और सब हर जगह पर कुंडली में कोई भी भाव देखेंगे, कोई भी वर्ग कुंडली देखेंगे तो यही आपको देखना है। भाव, भावेश, कारक को देखना है। भाव में क्रूर ग्रह है, शुभ ग्रह है, नीच का ग्रह है, कैसा ग्रह है, स्वाग्रही ग्रह है, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको लगाने हैं। स्वाग्रही ग्रह हमेशा अच्छा होता है, क्रूर होगा चाहे शुभ होगा। अगर शुभ ग्रह है तो मिठास अधिक बढ़ा देगा, और अगर क्रूर ग्रह स्वाग्रही है तो महत्वाकांक्षा बढ़ाएगा। शुभ ग्रह में विशेषता यही है कि वो जो है संतुष्टि दे देता है जो भी व्यक्ति को मिल जाता है। क्रूर ग्रह के स्वाग्रही होने में ऐसा होता है कि वो संतुष्टि तो दे देता है, आपके पास अल्टो कार है तो आप संतुष्ट तो हो जाएंगे, लेकिन अल्टो से बड़ी कार के लिए वो महत्वाकांक्षा पैदा करेगा, मतलब पीड़ित नहीं करेगा हृदय को कि अरे ये मेरे पास इतनी बड़ी गाड़ी नहीं है, लेकिन वो आपको महत्वाकांक्षा पैदा करेगा, आगे बढ़ाएगा। तो क्रूर ग्रह का स्वाग्रही होना थोड़ा स्ट्रगल लाइफ में लाता है, क्योंकि महान बनाने के लिए, अचीवमेंट्स के लिए स्ट्रगल जरूरी है। वहीं शुभ ग्रह जो है बिना स्ट्रगल के चीज़ों को देने का प्रयास कर देता है। नीच का ग्रह होगा तो यानी वो नीच में है, उस ग्रह का प्रभाव बहुत कम हो गया है, नीच का ग्रह कोई तब होता है जब उस भाव पे उसका प्रभाव बहुत कम हो जाए, तो यानी उसका प्रभाव ही बहुत कम है, तो यानी वो उन सारी चीज़ों का सुख देने में सक्षम नहीं होने वाला है। हर कुंडली से चतुर्थ भाव से संतुष्टि देखिए, खुशियां देखिए कि फला वर्ग से, उस वर्ग से जो चीज़ें विचार होती हैं क्या उसका सुख आपको मिलेगा कि नहीं, उससे संतुष्टि मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मानसिक संतुष्टि। अगर नवमांश के चतुर्थ भाव में कोई क्रूर ग्रह बैठा हुआ है तो ऐसा व्यक्ति जीवन साथी से असंतुष्ट रहेगा, जीवन साथी के साथ मन का कुछ न कुछ मैल लगा ही रहेगा। शुभ ग्रह होगा तो चाहे जितना विवाद होगा लेकिन मन का मैल नहीं लगने पाएगा। कोई व्यक्ति अगर मांगलिक हो, लग्न कुंडली में मांगलिक हो, यहाँ मंगल हो, यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो और यहाँ हो, अगर कोई व्यक्ति मांगलिक है और नवमांश कुंडली का चतुर्थ भाव पीड़ित हो, ज्यादा क्रूर ग्रह बैठे हो, क्रूर ग्रहों की दृष्टि हो, तो ऐसा मंगल और प्रभावशाली हो जाता है। क्योंकि मंगल का मेन काम ही है दाम्पत्य जीवन में कलह पैदा करना मांगलिक होने पर। अगर मांगलिक का विवाह मांगलिक से नहीं हुआ, अगर मैं उग्र हूं तो जो सामने वाला व्यक्ति है, अगर मेरे अंदर तेज है, उग्रता है, तो मेरी तेज और उग्रता वही व्यक्ति सह पाएगा जिसके अंदर स्वयं भी उग्रता और तेज हो। तेज को सहने के लिए तेज की ही जरूरत पड़ती है, तो इसीलिए मंगल के लिए मांगलिक की ही जरूरत पड़ती है, ताकि इसकी उग्रता को अगला व्यक्ति सह ले और ये खुद मांगलिक है तो उसकी उग्रता को ये भी सह ले। तो मांगलिक होने की स्थिति में नवमांश कुंडली का चतुर्थ भाव अगर पीड़ित होगा, क्रूर ग्रह होंगे, जितने जितना बुरा प्रभाव होगा दाम्पत्य टूटने के उतने ही ज़्यादा गुंजाइश हो जाएंगे या पति पत्नी के दूर रहने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। ऐसे अगर सप्तमांश में है, डी थ्री में है, देशकाल में है, तो सप्तमांश से बच्चों से दूरी, डी थ्री मतलब भाइयों से दूरी, मन की दूरी पैदा कर देगा। चतुर्थ भाव से मन का भी तो विचार होता है ना, तो अगर चतुर्थ भाव जिन जिन वर्ग कुंडलियों में अच्छा है उस वर्ग कुंडली से विचारणीय जीव तत्व से आपका मन लगा रहेगा, और अगर पीड़ित है तो मन की दूरी बढ़ा देगा। इसे आप उतार लीजिए और सीखिए, फिर अगले पंचम भाव पर हम चलेंगे।